नमस्कार मैं हूँ शत्यपाल और आप देख रहें CWB हिंदी नूज हर्यान की किरन चोदरी बनी स्टार परचारेक कोंग्रेस में अंद्रोनी बगाव थामने का प्रियास सूची में करनल मोहित का नाम बिसामिल हर्यान सरकार द्वारा किसानों के लिए हर्याना फिरी वाटर रिचार्ज बोर्वेल योजना हुई शुरू बताएंगे जरूरी दस्तावेज और पात्रता हर्याने के स्कूल मई महिने में सपता बर्षे ज्यादा दिन राएंगे बंद बताएंगे छुटियों के पूरी लिस्ट हर्याने के मुसलिम बाहुले इलाके में बीजेपी उमिद्वार राविंदर जीत शिंग का दावा बोले जीत तो मैं गुरू ग्राम वर रेवाडी से भी जाऊंगा एक बार नू से भी जिता दो भीवानी में कॉंग्रेस चुनाव मीटिंग में नहीं आई किरन चोदरी पूरुशियम हुड़ा दान सिंग ने नहीं लिया नाम बोले बंशिलाल परिवार साथ और पंजाब किंग्स इंडियन प्रीमिर लीग 2024 के प्ले आफ रेज से बाहर हो गई टीम को उशी के होम ग्राउंड पर रोयल चैलेंजर बेंगलूर ने 60 रो निशार आया और अब खबरें विश्तार से बेती रात से राधानी चंडिगर साई उत्तर हरियाना में एक वेस्टन डिस्टर्बेंस सक्री हो गया है जिस कांड से मोसम में बदलाव देखने को मिलेगा इसके बाद पूरे दिन आसमान में बादल देखने को मिलेगे और बीच-बीच में बारिश भी हो सकती है इसके का अधिकारिक वेबसाइट पर जागर अपना आविदन अपलाई कर सकते हैं आविदन करने के शुरूत विथी की बात करें तो 22 माई 2024 है आविदन करने के आखरी तारिक 5 जून 2024 है रैली का समय 3 से 12 जून 2024 तक रहेगा इन पदों के लिए उमिद्वार का 10 पास होना जरूरी ह तदा उमिद्वारों के पास संगित योगेता भी होनी चाहिए नियूनत मायू 75 वर्स अधिकत मायू 21 वर्स निर्धारित की गई है आविद्कों का जन दो जूलाई 2007 से दो फरूरी 2024 के बीच हुआ होना चाहिए इन पदों के लिए उमिद्वारों को ओन लाइन आविदन क यानि कि MSP का लाप देने से वन्चित करने के लिए दिल्ली हरियाना पंजाब और राजस्तान की सरकार को पत्र लिखा है केंद्र ने इन राज्यों के मुखे सचीवों को इसे लागू करते वे जल्दी स्टेटर्स रिपोर्ट शोपने को भी कहा है एकोनोमिक स्टैम्स ने अपनी रिपोर्ट में इस बात की जानकरी साजा की है वीतियवर्श 2024-25 में इस नियम को लागू करने की योजना सरकार के द्वार तयार की गई है NSRC औरिश्रो को ऐसे खेतों की मैपिंग की जिम्मेदारी शोपी गई है जिन खेतों में प्राली जलाई जाती है और इसके लिए एक प्रोटोकॉल तयार क्या गया है इस रोप प्रोटोकोल के दायत प्राली जलाने वाले किसानों को MSP से पर्तिबंदित के जाने का फैसल लिया गया है हारियना में जारी सियासी उठा पटक के बीज बीजेपी सरकार पर संकट के बादल मन राने लगे हैं तीन दर्दले विदायकों के समर्थन वापस लेने और कॉंग्रिस पार्टी को समर्थन देने से नायवशनी सरकार अल्पमत में आ चुकी है विपक्स नैतिकता के आदार पर मुख्यमंतरी से इस्तिपा देने के बात कह रहा है दूसें चोड़ाला ने पत्र में लिखा है कि दो विधायकों के इस्तिपी के बाद सदन की संक्या 88 है ऐसे में बीजेपी के पास 40 विधायक है और कॉंग्रिस के पार 30 तो जेजेपी के 10 हलोपा और इनेलो के पास एक-एक विधायक है इसलिए सरकार के पास बहुमत का आकड़ा नहीं है इसलिए विधान सभा का सत्र बुलाकर फ्लो टेस्ट किया जाना चाहिए वहाई दोसें चोड़ा द्वारा राजिपाल को चिठे लिकर फ्लो टेस्ट करानी के मांग पर और मुक्या उंतरी वुपेंदर शिंग हुटा ने अपनी परितिक्रिया दी है हर्यान विधान सभा की अदेक्स ग्यांचंद गुपता ने कहा कि यह परंपरा यह है कि 6 महिने से पहले एविश्वास प्रस्ताव नहीं ला जाता है हालें कि ऐसा कोई नियम नहीं है यही वज़ा है कि समुचा विपाक्स अब हर्यान विधान सभा की मांशुन सत्र का इंतसार कर रहा है जहां विपाक्स एकजूट होकर सरकार को बहुमत साबित करने के लिए कह सकता है आपको यहाँ पर बता दे कि सरकार बचाने के तीन रास्ते हैं पहला यह कि जेजेपी के 10 में से 6 विधायक पार्टी से नारा चल रहे हैं और इन में से 2 विधायक बीजेपी के लोकसभा परतैस्यों के लिए चुनाव परचार भी कर रहे हैं वहाँ दो विधायक कॉंगरेश के पक्स में भी हैं ऐसे में यदि बीजेपी इन 4 विधायकों को मनाने में कामियाब हो जाती है तो उसके पास नंबर की संक्या 47 हो जाएगी फिर सरकार गरने का खत्रा ठल जाएगा दूसरा ये कि सरकार से समर्थन वापिस लेने वाले निर्दले विधायकों को मना कर बीजेपी फिर से अपने पाले मिला सकती है इससे किसी भी विधायक पर सविधायक संक्ट भी नहीं आएगा और सरकार चलने का रास्ता भी साफ हो जाएगा तीसरा रास्ता ये है कि जेजेपी से नारा चल रहे चाह विधायक अगर विपक्स के विश्वास मत या फिर एविश्वास प्रस्ताओं की दोरान विधान सभा से अनुपस्तित रहते हैं इसमें से 30 कॉंग्रेस, 10 जजबा, 4 निर्दलिया और 1 इनलो से विधायक है अगर पूरा विपक्स एक जुट हो तो सरकार गिरना संभा हो है दूसरी वज़ा है सरकार गिरने की ये हो सकती है कि फिलाल सरकार के समर्थर में 2 निर्दलिया और 1 हालोपा विधायक गोपाल कांडा है अगर ये भी समर्थर वापस ले लें तो BJP के पास सिर्फ 40 विधायक बचेंगे फिर सरकार नहीं बच पाएगी गुरुद जंबेस और 20 विधाले यानी जीजेयू में नई सत्र से राष्टे सिक्षन नीति के तहट कई कोर्स शुरू होंगे जीजेयू में नई सेशन से मेडिकल कोर्स की भी शुरुवात होनी जा रही है नई सत्र से BSC Nursing, A&M यानी Assistant Nurse Midwifery और G&M यानी General Nursing and Midwifery के कोर्स शुरू होंगे सभी कोर्सेज में 30-30 शीटे उपलब्द करवाई गई है कोर्स शुरू होने के बाद विध्यारतियों के प्लेस्मेंट और इंटरन्सिप के लिए सहर के बड़े-बड़े हुस्पिटलों के साथ-साथ 20 विध्याले परसासिन के तरफ से M.I.U. भी हस्ताक्सर किये जाएगा दिल्ली और चंडिगण से ये कोर्स करने वाले विध्यारतियों को सहर में ही अब ये कोर्स उपलब्द होने वाले हैं और उन्हें सहर में ही रोजगार दिलवाना भी इसका लक्स रहेगा हरियाना साही, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और राजस्तान के लोगों के लिए एक राहत भरी कबर सामने आई है समय से पहले ग्लेशर पिंगलने से इस बार नंगलस्तित भागडा डेम में प्रियाप जलस्तर होने के कारन गर्यों में उपरोक्त राज्यों में किर्शी के साथ साथ पीने के पानी के बिए कोई खिलत नहीं रहने वाली है बताने कि पिछले कुछ दिनों से गर्मी ने अपना रोध रूप दिखाना शुरू कर दिया है जिससे एक आएक पानी की डिमांड अचानक से ज़्यादा बढ़ गई है पहुँचता है याँ से फिर पानी हरियाना दिल्ली पंजयाब राजस्तान के कुछ छेतरों में जाता है हरियाना सरकार दुआरा किसानों के लिए हरियाना फ्री वाटर रिचार्ज बोरवेल योजना सुरू कि गई है इस योजना के तायत राजी के किसान अपनी खेतों में फिरी में बोर्वेल स्थापित कर सकते हैं बता दे कि मानसुन सिजन में अत्यादिक वर्षा के कान खेतों में पानी खड़ा हो जाता है जिससे कि किसानों की फसल खराब होने लगती है इन सबी समस्याँ को देखते विए हरियाना सरकार द्वारा खेतों में बारिश का पानी जमान ने हो इसका परबंद करते विए इस योजना को लागू किया गया है इस योजना के तैट किसान अपनी खेतों में मुफ्त में वाटर रिचार्ज बॉर्वेल लगवा सकते हैं इससे बर्षात का पानी वाटर रिचार्ज बॉर्वेल में इखटा किया जा सकता है जिससे कि खेतों में अधिक पानी बरने की समस्या से छुटकारा मिलेगा और साथ ही भूमी का जलस्तर भी बढ़ेगा इस योजना की खास बात यह है कि किसानों को इस योजना की तहित वाटर रिचारज बॉर्वेल लगवाने पर कोई भी खर्चाद देनी के आउशक्त नहीं होगी भोर्वेर लगाने के लिए आविदे किसान के पास अपना आधारकार, सबतपतर, जम्विन का विवरान और उन्हें ओनलाइन आविदन करना होगा हर्याने के स्कूलों में नाय सेक्शनेंग 7 शुरू हो चुका है अप्रेल के मैने से शुरू हुई एडमिसन के प्रिक्रेवी अब धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है मैं मैने की सुरुआत से स्कूलों में सिलेबस करवाने पर भी जोर दिया जा रहा है क्योंकि जोन के मैने में होने वाली गिर्शम कालिन अवकास से पहले ही विद्यारतियों को निरधारी सिलेबस करवाया जाना होता है इसी बीच मै के मैने में होने वाली चुटियों की लिष्ट भी जाली कर दी गई है हरियान सिरकार द्वारा 10 मई यानि आज परशुराम जैन्ती के उपलेक्स में सभी सेक्षिनिक संस्तानों में छुट्टी की गोशना की गई है साथ ही इसी मिलाकर मई के महिने में सब्ता बर्षी जादा छुट्टिया रहने वाली है इनमें रविवार को होने वाली छुट्टियां भी सामिल है इसके लावा 25 मई को लोगस्वा चुनाओं के चलते छुट्टी गोशित की गई है तो यहाँ पर आपको बता दें कि 10 मई यानि आज सुकुर्वार को परशुराम जैन्तिव अक्षे तृत्या की रहने के कान छुट्टी है वहीं 11 मई दूसरा सनिवार पड़ेगा 12 मई को रविवार होने के कान छुट्टी हो गई है तो साथी 19 मई को रविवार 23 मई वीरवार को बुद्ध पोनिवा वे गुरु गोरकनात स्मर्ति दिवस के कान स्थानी आउकास रहेगा मही 25 मई को लोक्षभा चुनाव के कान छुट्टी रहेगी तो 26 मई को रविवार के कान छुट्टी है महर्ची दैनेंद विस्विदेल है यानि MDU रोतक की तरब से 2001 से रजिस्टर्ड यूजी और पीजी यानि अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट पार्ट करमों के विद्यारतियों को डिगरी पूरी करने वे बीएड को छोड़कर अन्य पार्ट करमों में परिक्षा फॉर्म पैनल 15 माई 2024 से पांच जून 2024 तक लाइव रहेगा परिक्षा नियंतरक प्रोफेसर गुर्शनलाल तनेजा ने जानका रिदी कि MDU के यूजी और पीजी पार्ट करमों 2001 से पंजिकर्त उन विद्यारतियों को स्पेशल चांस दिया गया है जो भी किसी व परिक्षा फॉर्म और फीस पैनल पर ओनलाइन अप्लाई कर सकते हैं परिक्षा जून और जुलाई 2024 में ओफलाइन मोड में MDU केंपेस में आउजीत करवाई जाएंगी हर्यना के भिवानी मेहंद्रगट लोक्षवा सीट पर इस बार सियासी माहुल काफिक गर्म है यहां से भार्ट्य जंदा पार्टी यानी BJP ने चोधरी द्रमवीर सिंग को लगातार तीसरी बार कैंडिडेटी बनाया है वहीं कोंग्रिस ने किरन चोधरी की बेटी शुरुती चोधरी का टिकट काट कर गेर जाट राव दान सिंग को पहली बार चुनावी मैदान में उता रहा है एक्सपर्ट और ग्राउंड रिपोर्ट की जाने तो लोगों से बाचित के बाद बिवानी मैंदरगड में मुख्य मुकावला कॉंग्रेश और BJP में नजर आ रहा है इस लोक्षबा चेतर में ग्रामेंड मद्दाताओं की संक्या काफी जादा है ऐसे में कॉंग्रेश के स्थेति जातिय समेकरण के अलावा ग्रामेंड वोट बैंक में मजबूत दिखाई दे रही है वहीं सहरी वोटर्स पर अभी भी BJP के मजबूत पकड बरकरार है जेजेपी केंड़ेट राव बाहदूर सिंग के अहिर के अलावा जाट वोट बैंक में सेंद लगाने के पूरी संभावना है वहीं सुभास परमार और कमांडर सुनिल सर्मा खेल बिगाडने के लिए चुनावी मैदान में खूब भागदोड लगा रहे हैं या महेंगाई, बेरोजगारी और अगनिवीर जैसे एहम मुद्दे भी हैं वहीं दूसरी तरफ सहरी चेतर में परदारमतिरी नरेंदर मोदी के नाम की चर्चा भी खूब है वहीं भीवानी महेंदरगड लोगसवाद चेतर में नो विदान सवाद चेतर हैं लेकिन इस किले में कंग्रेश के रावदान सिंग की सेंद्वारी 2019 में भी देखने को मिली थी रावदान सिंग कंग्रेश के ऐसे निता हैं जिनके खुद की फैसान महेंदरगड विदान सवाद से बाहर यानि अटेली नांगल चोदरी और नारनोल में भी है बिवानी और चर्की दादरी जाट भाहूले इलाके हैं या पिछले चुनामी बीजेपी को जरूर बढ़त मिली है लेकिन इस बार प्रिस्तितें बिलकुल अलग है जाट मदाता बीजेपी से खुछ दिखाई नहीं दे रहे हैं वहीं कोंगरिस की सहरी विदानसभा शीट काई जानवाले नारनोल और भीवानी विदानसभा में हाला ठीक नहीं है अटेली महिंदरकट के अलावा चोदरी धरंबिर सिंग की दो बार की जीत में एहम रोला अदा करने वाली लोहारू चर्की दादरी बाड़ड़ा और तोसाम इलाके में रावदान सिंग के इस बार मजबूती के साथ टक्कर दे रहे हैं तो वहीं बाड़ड़ा ऐसा इलाका है जिससे कि जेजेपी का गड़ भी कहा जाता है लेकिन दो महीने पहले बीजेपी के साथ तूटे गड़ पंदन के बाद यहां की जाट मदाता का रुजान इस बार कॉंगरिस की तरफ ज़्यादा दिखाई दे रहा है वहीं नागल चोदरी में दोनों ही कंड़िएट के बीच कांटे की टक्कर है कॉंगरिस कंड़िएट रावदान सिंग ही नहीं मलकि बीचेपी के कंड़िएट चोदरी ध्रमीर सिंग को भी भीतर गात का खत्रा बना हुआ है रावदान सिंग के सामने सबसी बड़ी चुनोती किरन चोदरी है बाले ही इलाके में अच्छी पैट रखने वाली कॉंगरिस की बड़ी लिटर किरन चोदरी रावदान सिंग के साथ मंद शेर कर चुकी है लेकिन बेटी के टिकट कटने के बाद से वे खुल कर चुनावी परचार सी गुरेज कर रही है हरियाना के भिवानी में गुरुवार को पूर शेहम भुपेंदर सिंग हुड़ा ने कॉंग्रेस वर्करों की मिटिंग ली कॉंग्रेस ने भिवानी में अंदरगर सीट से रावदान सिंग को चुनावी मैदान में उता रहा है विवानी में हुड़ा से पतरकारों ने स्वाल किया कि चोधरी बंचलाल के परिवार की राजनीतिक खात्म करने का शड़ेंतर तो नहीं रचा गया इस पर हुड़ा ने बंचलाल के दामाद सौंबीर व पोते अनिरुद की मोजुद्गी दिखाते वे का कि पूरा परिवार साथ है विवानी में मन्च से बोलते वे पूर मोखिमंतरी भूपेंदर सिंग हुड़ा ने कहा कि साल 2014 तक हरियाना पर्देश विकास पर्तिव एक्तिया आई नोकरिया देने वे खेल जगत में नमबर वन था आज हरियाना बेरोजगारी अपराद के मामले में नमबर वन है फिरोती रेव वर लूट के मामले में नमबर वन बना हुआ है वपेंदर सिंग हुड़ा ने कहा कि कॉंगरिस के सरकार बनने पर पर्देश में हर महिला को हर साल एक लाख रुपे दे जाएंगे तो हैं पर्देश में 300 यूनिट बिजली भी मुफ्त दी जाएगी बेरोजगार युवाओं को एक लाख नोकरिया दी जाएंगी कॉंगरिस परतेशी रावदान सिंग ने भी किरन चोदरी का नाम मंच से नहीं लिया इसे लेकर सवाल खड़े हो गए कॉंगरिस के गुटबाजी खुल कर सामने आई हालांकि रावदान सिंग ने पोर मोक्य मंतरी चोदरी बंचलार के विकास कारियों की सरहाना की लेकिन किरन का नाम अपनी जोवान से लेना उचित नहीं समझा चोदरी बंचलार शिंग उड़ान ने शिर्षा में कुमारी सेल जाके चुनाओ परचार में जाने को लेकर पूछा गया तो कहा कि वह बुलाएंगी तो जरूर जाओंगा नो में मुस्लिम वोटर ज्यादा होने की वज़े से भाजपा को कम वोट मिलते हैं या कॉंगरेस को भाजपा उमिद्वार से ज्यादा वोट मिलते हैं आने वाले समय के अंदर मैं आपके काम आने वाला बंदा हूँ, इसलिए मुझे और मेरी पार्टी को आपके वोट चाहिएं, एक बार तो कम से कम जीतागर भेजें, जीत तो वैसे भी जाओंगा मैं, गुरुगराम से जीत जाओंगा, रेवारी से जीत जाओंगा, लेकिन मे वालो एक बार अपने यहां से भी जीतागर भेजो, ये मेरी आपसे उम्मीद है, गुरुगराम सेट पर जीत को लेकर पूरी तरह confident नजर आ रहे, रहा इंदर जीत 5 बार के सान सद हैं, भारती शेयर बाजार में मैं महीने के दूसरी बड़ी गिराउट देखने को मिली है, सेन सक्स 122 अंकी गिराउट के साथ 72,444 के स्थर पर क्लोज हुआ, इससे पहले 3 मही को 1149 पॉइंट सुलूट का था, वहीं निप्टी में भी 345 अंकों की बड़ी गिराउट आई है, निप्टी 21,907 के अस्तर पर बंद हुआ, सेन सक्स के 30 शेयरों में से 25 में गिराउट त सबसे बेहतरी न्यूज चैनल, CWB हिंदी न्यूज नमस्कार, इसी आसा के साथ आपका दिन सुब रहे